एक ये स्नूकर आपके लिए लाया है एक महीने का स्नूकर कोचिंग कोर्स आनलाइन हर वीक में आपकी चार क्लासिज हुआ करेंगी ये कोर्स उन तमाम लोगों के लिए है जो बहुत अर्से से स्नूकर खेल रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं स्नूकर को समझने की बेशमार वीडियो देखकर बेशमार लोगों से मिलकर कोशिश कर रहे हैं कि लेकिन वो इंप्रूब नहीं कर पा रहे हैं तो आपके लिए ये पोस्ट बहुत जरूरी है कि लेकिन वो इंप्रूब नहीं करेंगे और आपको नॉलिज ट्रांस्टर वो कि लेकिन वी पोफेशनल किस तरीके से एडवांस प्लेयर स्नूकर खेलते हैं हम इस फूर वीक्स कोर्स में फिर्स वीक में कवर करने वाले हैं स्नूकर बेसिक्स स्नूकर बेसिक्स में क्या चीज़ें आएंगी ब्रिज हैंड क्यू आपका स्टांस लाइन ओफ एम को समझने की कोशिश करेंगे हैं आपकी ग्रिप इस कोर्स में हम आपकी एल्बो को भी जज़ करेंगे और क्रेक्ट करेंगे कि क्या आपकी एल्बो आफ लाइन है और क्यों और कैसे हम इसको करेक्ट कर सकते हैं और कितना जोरी है इसको करेक्ट करना ये सारा हमारा इसी कोर्स का हिसा होगा वीक वन में ही ये चीज़ें कवर होजाएंगे हम साइटिंग के उपर भी बात करेंगे और आपकी डॉमिनेंट आई को भी डिसकस करेंगे इस कोर्स में जिसको बहुत साइ कोचिज ने इवन इंटरनेशनल कोचिज ने भी काफी कॉम्प्लिकेट किया हुआ अरफालैक आपकी राफालियर के लिए और इस मित को भी हल करेंगे इसी सनूकर कोचिंग कॉर्स में अब होारे लिये सनूक्र में स्टैडी रहना जो जरूई है यह भी हम अपने कॉर्स में कवर करेंगे और इन तमाम चीजों को सीखने के बाद हम इसके उपर प्रैक्टिस रूटीन लेंगे और सिखेंगे किस तरीके से हम इसको अपनी हैबिट बना सकते हैं एक यू स्नूकर ऑनलाइन स्नूकर कोचिंग कैडमी के सेकंड कोर्स में हम कवर करेंगे स्नूकर कोटिंग potting में हम कवर करेंगे potting angles को straight pots को आपकवर ब्रिजिन को और potting और potting angles को समझते हुए हम white ball की line को भी explore करेंगे जो के हमारे ब्रेक विल्डिंग में काम आएगी हम इजी बाल्स क्यों मिस कर देते हैं इसको भी डिस्कुस करेंगे इसी लेक्चर में एंगल पॉर्स को जज करना और उसको पॉर्ट करना बहुत से प्लेयरों को मुश्किल लगता है हम इस कोर्स में यह भी डिस्कुस करेंगे कि किस त्रीके से हम एंगल पॉर्टिंग के उपर अभूर हासिल कर सकते हैं और टोर्नमेंट में अच्छी तरह पर्फॉर्म कर से से मिश्कुस करेंगे वीग थ्री हम सारा स्पैंड करेंगे शॉट्स सीखने में जैसे कि स्टैन शॉट FOLLOW SHOT SCREW SHOT STAND FOLLOW SHOT हम सीखेंगे तीसरे हफटे में कि किस तरीके से हम SHOTS को बेतर तरीके से खेल सकते हैं और क्या गलतियां हम करते हैं जिसकी विरह से हम वो SHOTS नहीं खेल सकते जो प्रोफेशनल्स खेलते हैं उसके लाबा हम वीग 3 में SIDES को कवर करेंगे राइएंड साइड, लेफ्ट हैंड साइड, रिवर्स साइड तॉक्विट साइड स्क्रूर रिवर्स साइड स्क्रूर रिवर्स साइड यह तमाम चीजें कवर होंगी हमारे इसी ऑनलाइन स्नुकर कोचिंग फूर वीक्स के कोर्स में वीग 3 में ही हम पावर शॉट्स के उपर भी काम करेंगे जो के बहुत सेंस्टेब और डिफिकल्ट सब्जेक्ट है लेकिन हम उसके उपर काम करेंगे और अपनी क्यूइंग को क्रेक्ट करेंगे और देखेंगे किस तरीके से हम पावर शॉट्स को कॉंफर्टेबली और कंट्रोल के साथ खेल सकते हैं इसके लगा हमारे हर कोचिंग डे में आपके साथ क्वेशन आसर्स का टाइम भी मिलेगा जिस पे आपके सवालात के जवाबाद दिये जाएंगे और अगर जो आप अपनी वीडियो भी हमारे आनलाइन स्ट्रोल कोचिंग अडेमी में शेयर करेंगे उसके उपर भी मैं अनलसिस करूँगा आपको गाइड करूँगा कि किस तरीके से आप अपनी गेम को मजीद बेहतर कर सकते हैं तो वीड फोर सबसे इंपॉर्टन वीड है जिसमें हम बात करेंगे मेंटल टफनेस के उपर गेम टैक्टिक्स के उपर और मैच प्ले के उपर किस तरीके से हम बेटर तरीके से मैच खेल के मैच में परफॉर्म करके उसको विन कर सकते हैं फोर हमारा टोटली स्पैंड होगा एड्वास गेम के उपर, प्रेट बिल्डून के उपर, मेंटल टफ नस्थ के उपर और हम सीखेंगे किस तरीके से हम अपनी गेम को बेतर तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं और बीच में practice routines किस तरीके से हम adapt कर सकते हैं अपनी गेम को improve करने के लिए इस course के बाद आप खुद decide कर सकेंगे कि आप की game कहां पर है और कहां पर आप उसको ले कर जाना चाते हैं और कैसे ले कर जा सकते हैं आज से पहले जितने भी आपने वीडियो देखी जितनी भी आपने बुक्स पढ़ी जितने भी लोगों से डिसकस किया वो सारी scattered information थी फैली हुई थी लेकिन मैं इस कोर्स में वो सारी चीज़ें कठी करके आपको transfer करूंगा और आपको एक बेहतर बना प्लेयर बनाने की कोशिश करेंगे अभी रिजिस्टर करें अपने आपको एकी सुनकर कोचिंग कोर्स में क्यूंकि अगली बारी आपकी एक महिने के बाद आएगी तो first come first get है एक दफ़ा कोर्स स्टार्ट हो गया उसके बाद आपको एंट्री नहीं मिल सके जल दजल जॉइन करें क्योंकि सीट्स लिमिटेड है और 10 मार्च से हमने इसको शुरू करना है नो मार्च को मैंने इसकी रिस्टेशन क्लोज कर देनी है और नेक्स्ट लेंट फिज जो होंगी इस कोर्स के लिए वो होंगी 10 एपरिल को